नमस्कार, आप देख रहे हैं GYANDHARA HARSOLI चैनल और व्याख्याता भर्ती परीक्षा तिथि को आगे बढ़ाने की मांग को लेकर चल रहा आंदोलन अब गति पकड़ चुका है। आज प्रदेश भर में इस आंदोलन का असर दिखा और राज्य के प्रत्येक जिले में अभ्यर्थियों ने ज्ञापन सौंपे और इस भर्ती परीक्षा को आगे बढ़ाने को लेकर धरना प्रदर्शन इत्यादि किए। लेकिन इसी के साथ में बड़ी बात है जयपुर से कि जहां पर लगातार परीक्षार्थी बेरोजगार यूनिवर्सिटी गेट के सामने धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और छात्र संघ के पदाधिकारियों ने इसके संबंध में अपनी मांगे रखी और अपने विचार व्यक्त किए। लेकिन अभी तक किसी भी पार्टी की तरफ से कोई भी नेता इस धरना प्रदर्शन में शामिल नहीं हुआ है। लेकिन आश्वासन छात्र नेताओं को अभी तक ये मिल चुके थे कि इस धरना प्रदर्शन में आगे जैसी रणनीति तय होगी तो कोई न कोई नेता जरूर आने वाले हैं। आखिर किस पार्टी से किस नेता के परीक्षार्थियों को आने की उम्मीद है या फिर कल इस आंदोलन की, इस धरने प्रदर्शन की दिशा क्या होने वाली है, इस पर आज हम चर्चा करने वाले हैं। इसलिए संपूर्ण जानकारी के लिए जुड़े रहिए आज इस वीडियो के साथ में अंत तक। और यदि चैनल पर पहले बार जुड़े हुए हैं तो इस वीडियो के साथ में संपूर्ण अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, क्योंकि साथियों व्याख्याता भर्ती परीक्षा की पल पल की रिपोर्ट विश्लेषण के साथ में हम आपके सामने लेकर आने का प्रयास करते हैं। साथियों बड़ी खबर है, परीक्षार्थी राजस्थान विश्वविद्यालय के मुख्य द्वार पर डटे हुए हैं। सुबह 11 बजे से लगातार धरना प्रदर्शन जारी है। छात्र नेता, यूनिवर्सिटी के पदाधिकारी लगातार छात्रों से संपर्क बनाए हुए हैं। छात्र संघ अध्यक्ष सहित महासचिव और अन्य कॉलेजों के प्रेसिडेंट भी छात्रों से आकर मिल चुके हैं और आश्वासन दे चुके हैं। यहाँ पर छात्रों ने खुला चैलेंज कर दिया है कि जब तक व्याख्याता भर्ती परीक्षा की तिथि को आगे नहीं बढ़ाया जाता और इसी के साथ में उनकी अन्य मांगों को पूर्ण नहीं किया जाता, वे धरना प्रदर्शन अनिश्चित काल के लिए जारी रखेंगे। आज के इस धरना प्रदर्शन का असर मीडिया पर भी देखने को मिला और विभिन्न टीवी चैनल्स ने भी आज इस खबर को प्रमुखता से चलाया कि फर्स्ट ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा की तिथि को आगे बढ़ाने की मांग को लेकर के यूनिवर्सिटी गेट पर बेरोजगार परीक्षार्थी डटे हुए हैं और इस भर्ती परीक्षा की तिथि को आगे बढ़वाने की मांग कर रहे हैं। बेरोजगार लगातार आज सुबह से धरने प्रदर्शन स्थल पर मौजूद है और देर तक भी काफ़ी बेरोजगार प्रदेश के विभिन्न जिलों से इस धरना प्रदर्शन में शामिल होने के लिए पहुंच रहे हैं। और छात्र संघ पदाधिकारियों के द्वारा ऐसी घोषणा भी कर दी गई है कि जब तक हमारी मांगे नहीं मानी जाएंगी तब तक इस धरना प्रदर्शन को अनिश्चित काल तक जारी रखा जाएगा। छोटे तौर पर प्रदेश के विभिन्न जिलों में भी छात्रों द्वारा प्रशासन को इस संबंध में ज्ञापन भी सौंपे गए। हनुमानगढ़ से एक खबर है जहां पर परीक्षार्थियों ने इस भर्ती परीक्षा की तिथि की मांग को आगे बढ़ाने के संबंध में ज्ञापन सौंपा। इसी के साथ में सिरोही जिले से भी खबर आ रही है जहां पर परीक्षार्थियों ने, बेरोजगारों ने इस भर्ती परीक्षा की तिथि को आगे बढ़वाने सहित विभिन्न मांगों के लिए प्रशासन को ज्ञापन सौंपे और धरना प्रदर्शन आदि किए गए। लेकिन बड़ी खबर यह है साथियों, आज दिन भर के इस प्रदर्शन में पक्ष और विपक्ष किसी से भी कोई भी छोटा या बड़ा नेता इस धरना प्रदर्शन में आज शामिल नहीं हुआ। हालांकि बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सहित अन्य पार्टियों के नेताओं ने इस धरना प्रदर्शन में आने का आश्वासन दे रखा है। अब देखते हैं आज देर रात, देर रात तक या फिर कल इस धरना प्रदर्शन की रणनीति आखिर क्या तय होने वाली है। आखिर यह धरना प्रदर्शन कल किस तरफ अपना रुख अपनाता है या फिर सरकार का रुख इस पर क्या रहने वाला है, इसकी तमाम अपडेट के साथ में हम आपके साथ में हाजिर होंगे अगली वीडियो के साथ में। इसलिए तुरंत पल पल की अपडेट के साथ जुड़े रहने के लिए जुड़े रहिए हमारे इस GYANDHARA HARSOLI चैनल के साथ में। प्रत्येक अपडेट आप तक समय पर पहुंचती रहे, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। साथ ही साथियों बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें जिससे हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए। इसी के साथ में यदि आप व्याख्याता भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल के द्वारा फर्स्ट पेपर में हिस्ट्री मैनेजमेंट और सेकंड पेपर साइकोलॉजी पार्ट, जिसमें आप काफ़ी कठिनाई का अनुभव करते हैं, इसके लिए बहुत ही तार्किक, सुगठित और पाठ्यक्रम आधारित लाइव क्लासेज में आपके नोट्सों को संग्रहित किया गया है, जहां पर बहुत ही सरल तरीके से आपको अध्यापन का लाभ मिल सकता है। साथियों, एक बार यदि आप हमारी इन क्लासेज का अध्ययन कर लेते हैं तो हमने इनमें हिस्ट्री के 48 पार्ट्स, मैनेजमेंट के 16 पार्ट और साइकोलॉजी के मात्र 11 पार्ट्स में इस संपूर्ण कोर्स को करा रखा है। आप एक बार की इनका अध्ययन अवश्य करें। इसके बाद में आप स्वयं अनुभव करेंगे साथियों एक वीडियो को देखने के बाद में ही कि ये सब्जेक्ट आपके लिए कितना आसान हो चुका है। इसके लिए आपको हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाना है और प्लेलिस्ट में जाने के बाद में आपको व्याख्याता परीक्षा इतिहास, व्याख्याता भर्ती परीक्षा शैक्षिक प्रशासन एवं प्रबंधन और व्याख्याता भर्ती परीक्षा मनोविज्ञान प्लेलिस्ट में आपको ये सभी वीडियोस एक साथ क्रम अनुसार देखने को मिलेंगी। फिर भी आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम आपकी कमेंट के आधार पर आपकी समस्या के समाधान का प्रयास करेंगे। आज के इस पार्ट में साथियों आगे की तमाम जानकारी के साथ में फिर आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।